हाय फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर अमित माहेश्वरी और आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे how to start business personal MBA के बारे में। आज बहुत सारे लोग अपनी लाइफ में ना business शुरू करना चाहते हैं, लेकिन business शुरू करते समय ना उनके मन में बहुत सारे डाउट्स होते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं आप क्वालिफाइड नहीं हैं, आपने एमबीए नहीं किया, आपने हायर एजुकेशन नहीं किया, आपने business एक्सपीरियंस नहीं किया, आप कैसे business कर सकते हैं। तो आज मैं बात करने वाला हूं Personal MBA के बारे में। अगर आपने इन बेसिक स्टेप्स को भी समझ लिया ना तो दुनिया का कोई भी business आप आसानी से कर सकते हैं। अब ये बेसिक स्टेप्स क्या हैं, सबसे पहले हम समझ लेते हैं। किसी भी business का शुभारंभ आपको करना है तो Personal MBA में ये बताता है how a business works. हमें ये पता होना चाहिए कि business काम कैसे करता है। एक बार ये समझ में आ जाए business काम कैसे करता है तो कोई फर्क नहीं पड़ता कि प्रोडक्ट या सर्विस क्या है। उसके बाद how to start business, business का शुभारंभ कैसे करना है ये समझ में आ जाए तो आप कोई भी business शुरू कर सकते हैं। और उसके बाद ये समझ में आ जाए कि business को ग्रो कैसे करना है। अगर ये तीनों स्टेप्स आपको क्लियर हो जाएं तो आप Personal MBA के आधार पर किसी भी business को आसानी से कर सकते हैं। तो आज हम बात करते हैं, अगर business का शुभारंभ करना है ना, और शुभारंभ करने का मन आपने बनाया है और मन बनाने के बाद वो आइडिया आपने अपने किसी फ्रेंड, किसी रिलेटिव, किसी नोन पर्सन को बताया है, तो वो सबसे पहले आपसे क्या कहेगा, क्योंकि वो व्यक्ति या तो उसने business किया नहीं है या अपने business में फेल हो गया है, वो आपको कुछ सजेशंस देगा। पहला सजेशन क्या हो सकता है, business is very risky. जो business आप करेंगे ना यार, बहुत रिस्क है। Business करने का मतलब रिस्क लेना है, और रिस्क लेने का मतलब क्या है, you need huge money, आपको बहुत अधिक पैसा लगेगा, या you can lose money, आपका पैसा खो जाएगा, डूब जाएगा। ये बात बहुत सारे लोग कहते हैं। और क्या कहते हैं, you are not expert in business, आप business में एक्सपर्ट नहीं है। अगर एक्सपर्ट नहीं है तो जब तक आप एक्सपर्ट ना बन जाएं तब तक business का शुभारंभ करो ही मत। या you need experience before starting business, आपको business शुरू करने से पहले बहुत अधिक एक्सपीरियंस ग्रैब करना पड़ेगा, तभी आप business का शुभारंभ करने वाले हैं। फ्रेंड्स, मेरी एक बात को ध्यान से समझ लीजिएगा, अगर आपने iron law of business को समझ लिया तो दुनिया का कोई भी ऐसा business नहीं है जिसको आप आसानी से नहीं कर सकते, बशर्ते आप इसको ठीक तरीके से समझ लें। आप ध्यान रखिए, business का शुभारंभ करने के लिए ना आपको सब कुछ जानने की जरूरत नहीं है, no need to know everything. अगर आपको थोड़ा बहुत भी उस business के बारे में नॉलेज है ना तो आप केवल उस business में कूद जाएं, और बहुत सारी चीज जब आप स्विमिंग पूल में कूदेंगे ना तब उसके बाद समझ में आएगा कि तैरना कैसे है। हाँ, एक्सपर्ट और कोच आपके साथ होना चाहिए और बेसिक स्टेप्स आपको पता होने चाहिए। और उसके बाद you can start with small investment. कोई जरूरत नहीं है कि आपके पास बहुत बड़ी पूंजी होगी तभी आप business का शुभारंभ करेंगे।
दुनिया के बड़े से बड़े business भी छोटी-छोटी इन्वेस्टमेंट से शुरू हुए हैं और एक बार जब आप छोटी इन्वेस्टमेंट से business शुरू कर देंगे और प्रॉफिट मेकिंग करना शुरू कर देंगे तो प्रॉफिट को री इन्वेस्ट करके आप अपने business को अपार सफलता तक ले जा सकते हैं। इसके लिए आपको जरूरत है पांच ऐसी बातों को जानने की जो business में लागू होती हैं एक business का शुभारंभ करने से पहले, और वो क्या है? Iron law of business. पांच ऐसे मूलभूत सिद्धांत हैं कि अगर आपने वो लॉ अपने business में लगाए ना तो आपका business कामयाब होगा ही होगा। सबसे पहला लॉ में क्या बताता है? वैल्यू क्रिएशन बाय प्रोडक्ट और सर्विस। चाहे आप प्रोडक्ट बनाते हो या सर्विसेज देते हो, आपको वैल्यू क्रिएशन करना है। अभी वैल्यू क्रिएशन में एक एग्जाम्पल के रूप में बताता हूं। मान लीजिए आज स्टेनलेस स्टील स्टेनलेस स्टील 200 रुपये पर केजी है। ये क्या है? रॉ स्टील है, स्टील की चादरें हैं, 200 रुपए किलो है। लेकिन ये रॉ स्टील जो है ना वो एंड यूजर के किसी काम की नहीं है। आप इस स्टील से वैल्यू क्रिएशन करते हैं। आपने इससे यूटेंसिल बनाए, आपने घर के जितने भी बर्तन होते हैं, प्लेट, चम्मच, कटलरी, इस तरह की चीजें बनाई, आपने इससे फर्नीचर बनाया, आपने इससे मॉड्यूलर किचन बनाया, आपने इससे गेट, ग्रिल, रेलिंग बनाई। तो यहां पर आपने क्या किया, इसका वैल्यू क्रिएशन कर दिया। जो स्टील 200 रुपए किलो है, अगर आपने उसमें से पांच बर्तन भी बना लिए तो एक किलो स्टील की वैल्यू कितनी होगी? 200 रुपए। बर्तन कितने का बना? कोई 300 का है, कोई 500 का है, कोई 400 का है, कोई 100 रुपए का है। मतलब आपने 1000, 1200, 1500 रुपए का वैल्यू क्रिएशन कर दिया। इसको बोलते हैं create a value creation. Value creation आपको करना है। किसी भी रॉ मटेरियल से कोई फिनिश गुड बना दो तो उसको वैल्यू क्रिएशन कहते हैं, वैल्यू एडिशन कहते हैं लाइफ में। अब यहां पर सबसे पहले वैल्यू क्रिएशन तो आपने कर दिया, कंज्यूमर्स को खरीदेगा कब? जब उसको वैल्यू फॉर मनी लगेगी। मतलब जितना पैसा वो खर्च कर रहा है ना उतना पैसे का उसको प्रोडक्ट मिल जाए तो इसको कहेंगे वैल्यू फॉर मनी। आप भी देखिए कई चीजें आप मार्केट में लेते हैं तो आपको लगता है महंगी है तो आप छोड़ देते हैं। अगर आपको लगता है कि जितने पैसे में दे रहा हूं उससे ज्यादा वैल्यू की मुझे चीज मिल रही है तो आप खरीद लेते हैं। इसी को बोलते हैं वैल्यू फॉर मनी। अगर आप अपने कंज्यूमर के लिए वैल्यू फॉर मनी का प्रोडक्ट बना सकें तो समझ लीजिए आपका प्रोडक्ट मार्केट में हिट हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात क्या है, वो क्या सॉल्यूशन ऑफ अ प्रॉब्लम। जैसे मैंने आपको बताया कि स्टेनलेस स्टील से हमने क्या बनाया, मॉड्यूलर किचन। तो हमने एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन किया, और प्रॉब्लम क्या थी? जब लोग वुड का किचन लगा रहे थे तो टर्माइट लग जाती थी, दीमक लग जाता था, गल जाता था, सड़ जाता था, खराब हो जाता था, जिसकी वजह से लोग कोई सॉल्यूशन ढूंढ रहे थे कि वुड की जगह ऐसा क्या आ जाए कि हम प्रोडक्ट खरीद सकें। तो हमने क्या बनाया, स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन। अब हमने क्या कर दिया, एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। तो consumer are ready to buy the solution of their problem. Value addition in life. अब वैल्यू एडिशन इन लाइफ का मतलब क्या है? आपने जो प्रोडक्ट बनाया उस प्रोडक्ट के आने से कंज्यूमर की लाइफ में क्या वैल्यू एडिशन हुआ। अब हमने जो स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन बनाया उसकी वजह से हमारे कंज्यूमर की लाइफ कंफर्टेबल हो गई। बार बार उसको रिनोवेशन नहीं करना, बार बार उसको सिविल वर्क नहीं कराना, कंस्ट्रक्शन वर्क नहीं कराना, एक बार प्रोडक्ट लगाया और आजीवन के लिए वो संतुष्ट हो गया। तो हमने क्या दिया, वैल्यू एडिशन इन लाइफ, जिसकी वजह से कंज्यूमर हमारे प्रोडक्ट को पसंद करने लगा और ज्यादा से ज्यादा मार्केट में डिमांड बढ़ने लग गई। तो पहली बात क्या रही, value value for money, solution of a problem and value addition in life. Next, shortage in market. कोई भी ऐसा प्रोडक्ट आप बनाते हो जिसकी बाजार में कमी है, तब भी आप आसानी से अपने प्रोडक्ट को बेच सकते हैं। या डिमांड इन मार्केट, बाजार में उस चीज की बहुत अधिक डिमांड है। तो हमने देखा कि stainless steel modular kitchen industry एक नई इंडस्ट्री है और आज इसकी मार्केट में बहुत शॉर्टेज है, तो तेजी से हमने हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम बनाना शुरू कर दिया। इससे रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस मेरे चैनल पर आप वो देख सकते हैं। या डिमांड इन मार्केट, क्योंकि एक टर्माइट की प्रॉब्लम बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी, तो हम एक सॉल्यूशन लेके आए डिमांड इन मार्केट, जिसकी जरूरत थी लोगों को, जिसकी वजह से हमने वैल्यू क्रिएशन किया कंज्यूमर की लाइफ में और उन्होंने हमारे प्रोडक्ट को पसंद किया और खरीदना शुरू किया। ये सबसे पहला स्टेप है किसी भी प्रोडक्ट के सिलेक्शन का या सर्विसेज के सिलेक्शन का कि हमें क्या करना चाहिए। दूसरा iron law Of Business क्या कहता है, वो दूसरा iron law Of Business कहता है मार्केटिंग होनी चाहिए, आपके प्रोडक्ट या आपके सर्विसेज की बेहतर तरीके से मार्केटिंग होनी चाहिए। अब जैसी मार्केटिंग का शब्द आता है ना, तो लोगों को लगता है कि मार्केटिंग और सेल्स एक बात है, मार्केटिंग और सेल्स अलग अलग बात है। कई प्रोडक्ट्स में ऐसा होता है कि जो मार्केटिंग करने वाला होता है वही सेल करता है। जैसे डोर टू डोर मार्केटिंग होती है, उसने प्रोडक्ट दिखाया, पसंद आया तो बेच भी दिया। लेकिन रियलिटी में मार्केटिंग का मतलब क्या होता है, to attract attention of customer. सबसे पहले अपने ग्राहक का ध्यान अपने प्रोडक्ट की तरफ आकर्षित करें। अब आप देखेंगे ना, जो प्रोडक्ट या सर्विस में आप हैं उस इंडस्ट्री में हजारों लोग पहले से ही हैं और हजारों लोग विज्ञापन कर रहे हैं। जब सभी लोग विज्ञापन कर रहे हैं तो उनके विज्ञापन की भीड़ में आपके विज्ञापन को कौन देखेगा, आपकी मार्केटिंग को कौन फॉलो करेगा? वो केवल तभी फॉलो होगा जब आप पिंक काउ स्ट्रेटेजी अपनाएंगे। बड़ी इंटरेस्टिंग स्ट्रेटेजी है ये पिंक काउ स्ट्रेटेजी। मेरे ट्रेनिंग प्रोग्राम में एक पार्टिसिपेंट ने पूछा, सर ये पिंक काउ स्ट्रेटेजी क्या होती है? मैंने कहा कि अगर मान लीजिए 200 गायों की एक भीड़ है, उसमें व्हाइट भी है, ब्राउन भी है, और उनके बीच में एक अलग से पिंक काउ दिखे, तो वो आपको अट्रैक्ट करेगी या नहीं कि यार ये कौन सी गाय है, ये कौन सी नस्ल की गाय है। यही हमें मार्केटिंग की स्ट्रेटेजी अपनानी है। हमारे कॉम्पिटिटर किस तरह से विज्ञापन कर रहे हैं वो इंपॉर्टेंट नहीं है, आप कैसे यूनिक विज्ञापन कर सकते हैं कि उस गाय की भीड़ में आपकी पिंक काउ अलग से दिखे। अब इसके लिए क्या है, यूनिक एंड इंटरेस्टिंग वे होना चाहिए प्रोडक्ट को एडवर्टाइज करने का। आप देखिए, मैं यूनिक और इंटरेस्टिंग वे बता रहा हूं ना आपको, वो क्या है, जैसे आप देखो कई पेट्रोल पंप के बाहर एक बहुत बड़ा स्टैचू लगा होता है जो इस तरह से बुला रहा होता है ग्राहक को, तो कहीं ना कहीं वो ध्यान आकर्षित करता है। मान लीजिए एक तरफ एक लाइन से तीन पेट्रोल पंप है, तो जहां पर वो स्टैचू ऐसे लगा होगा, हाथ ऐसे कर रहा होगा, आपका ध्यान वहां आकर्षित होगा। आप देखिए बहुत सारे शोरूम्स के बाहर बहुत सारे लोग आ, एक जोकर को खड़ा कर देते हैं जो वहां पर एक्टिंग कर रहा होता है, लोगों को इन्वाइट कर रहा होता है, मिकी माउस बनाकर खड़ा कर देते हैं, है ना। तो ये क्या तरीका है? पिंक काउ स्ट्रेटेजी का तरीका है, ताकि लोगों का ध्यान आकर्षित हो। एक जगह पर देखा गया जहां सारी की सारी दुकानें एक जैसी हैं, लेकिन एक व्यक्ति ने वहां पर एलईडी लाइट्स का डिस्प्ले बोर्ड लगाया हुआ है जो लोगों को अट्रैक्ट करता है। तो पिंक काउ स्ट्रेटेजी आप कर सकते हैं, जिसकी वजह से ग्राहक आपके प्रोडक्ट और आपके business के प्रति आकर्षित हो। उसके बाद डू सम क्रिएटिव मार्केटिंग। दोस्तों मार्केटिंग तो सभी कर रहे हैं, पर क्रिएटिव मार्केटिंग क्या होती है? ऐसा तरीका जिसमें ग्राहक ही आपकी मार्केटिंग को देख के इंस्पायर हो जाए और ग्राहक भी आपकी मार्केटिंग करना शुरू कर दे। मैंने पिछला एक वीडियो बनाया था कि मार्केटिंग के ऐसे तरीके जहां ग्राहक करेगा आपका विज्ञापन, वो जरूर देखना। आज का वीडियो डिफरेंट टॉपिक पर है, लेकिन वो आपको बहुत ही सपोर्ट करेगा इस बात को समझने पर कि डिफरेंट वे ऑफ मार्केटिंग क्या है। एक एग्जाम्पल बता देता हूं। रेस्टोरेंट तो बहुत सारे हैं, लेकिन चोटी वाला रेस्टोरेंट के बाहर एक बुद्धा बैठा हुआ है और चोटी है उसके, और ठीक इस तरह से खाना लेके बैठा हुआ है। तो लोग जब वहां से गुजरते हैं, खाना देखते हैं, खुशबू सूंघते हैं, उनका मन कर जाता है। ऐसी बहुत सारे तरीके हैं, जैसे आप टर्की आइसक्रीम वाला देख सकते हैं। तो ये क्या है? क्रिएटिव मार्केटिंग का एग्जाम्पल है, लोग उसको प्रमोट करते हैं। कूल पान, फायर पान, बहुत सारे एग्जाम्पल है, मैंने पूरा एक वीडियो दिया हुआ है, उसको आप जरूर देखें। Next, targeted customer. फ्रेंड्स ध्यान रखिए, अगर आप टारगेटेड कस्टमर तक अपने प्रोडक्ट की एडवर्टीजमेंट को नहीं पहुंचा रहे ना, तो कहीं ना कहीं आप वेस्टेज ऑफ मनी कर रहे हैं। आपका टारगेटेड कस्टमर कहाँ होना चाहिए, आपको ये पता होना चाहिए कि मेरा टारगेटेड कस्टमर कौन है। ये एक साइंस है कि आप अपने कस्टमर को कैसे पहचानें ताकि वो आपके प्रोडक्ट को खरीद सके। जैसे मान लीजिए आप एक ऐसा प्रोडक्ट बनाते हैं जिसमें एच एन आई क्लाइंट्स हैं, तो अभी एच एन आई क्लाइंट्स कहाँ मिलेंगे आपको? ये बड़े-बड़े मॉल्स में, बड़े-बड़े शोरूम्स में, ऐसी जगह पर जहां पर बड़े business ओनर हैं, बड़े business की मीट्स हो रही हैं, business वर्कशॉप्स हो रही हैं, सेमिनार्स हो रहे हैं, वहां आपको एच एन आई क्लाइंट्स मिलेंगे, है ना। जहां पर नेसेसिटी बेस्ड है तो वो कहाँ मिलेंगे? जहां पर ऐसे लोग इकट्ठे होते हैं जहां पर सोशल वर्क कर रहे हैं, सामान्य लोगों के लिए काम कर रहे हैं। तो आपको देखना आपका टारगेटेड कस्टमर आपको कहाँ मिलने वाला है। जैसे किड्स है, किड्स से रिलेटेड आपके कोई प्रोडक्ट है तो किड्स का कोई प्ले स्कूल कहाँ पर है, किड्स से रिलेटेड बाकी चीज़ें कहाँ मिलती हैं, मेडिकल इंडस्ट्री से संबंधित तो आसपास हॉस्पिटल कौन सा है जिसके आसपास वो business कर सकते हैं। तो आपको आपका टारगेटेड क्लाइंट ढूंढना पड़ेगा। उसके बाद awareness about product to grab attention. अभी बहुत सारे लोग क्या करते हैं, उनके प्रोडक्ट की अवेयरनेस नहीं होती। जैसे मान लीजिए हमारा स्टेनलेस स्टील मॉडुलर किचन है तो उसकी अवेयरनेस नहीं है मान लो किसी को, तो वहां पर अवेयरनेस फैलाते हैं। क्या अवेयरनेस में क्या बताते हैं कि आपका टर्माइट अगर किचन में लग गया तो वो खराब हो जाएगा, आपका किचन जहां पर टर्माइट है वो हाइजीनिक नहीं है, आपने किचन बनाया वुड का और वो फायर से खराब हो सकता है या वहां पर टर्माइट लगने के बाद खराब हो सकता है, और उस किचन में बना हुआ खाना आपके परिवार के लिए हेल्दी नहीं है। तो अवेयरनेस फैलाकर भी आप अपने ठीक तरीके से मार्केटिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट iron law हमें क्या कहता है कि अगर हमें सेल को ग्रैब करना है ना, तो सबसे पहली बात हमें हाई क्वालिटी प्रोडक्ट बनाना है।
ऐसा प्रोडक्ट जो आपके कॉम्पिटिटर अभी नहीं बना रहे हैं, कोई सा एक ऐसा वैल्यू एडिशन जो आपके प्रोडक्ट को आपके कॉम्पिटिटर से डिफरेंट करता है, अगर वो आप अपने business में कर देते हैं तो आपका प्रोडक्ट हाई क्वालिटी प्रोडक्ट हो जाता है। उसके बाद लो और competitive price with minimum margin. आपको क्या काम करना है, आपने हाई क्वालिटी प्रोडक्ट तो बना दिया लेकिन उसका प्राइस बहुत हाई रख दिया, तो इस केस में आपका प्रोडक्ट आसानी से मार्केट में नहीं बिकेगा। हाई क्वालिटी प्रोडक्ट और कॉम्पिटिटिव रेट या लो मार्जिन वाला आपका अगर प्राइस होगा तो आप आसानी से उस प्रोडक्ट को बेच पाएंगे। फाइन। उसके बाद create loyalty by quality product. जब आप क्वालिटी प्रोडक्ट बनाते हैं और आपका कंज्यूमर आपका प्रोडक्ट इस्तेमाल करता है तो इस्तेमाल करते करते वो आपका लॉयल कस्टमर बन जाता है। लॉयल कस्टमर जो कंपनी बना पाती है वही अपने business को लॉन्ग टर्म तक, सर्वाइवल तक लेकर जाती है और business में ग्रोथ भी करती है। तो यहां जरूरी है लॉयल कस्टमर बिल्ड करने की। और लॉयल कस्टमर कैसे बनता है? बेस्ट प्राइस, हाई क्वालिटी और top commitment and after sales commitment. ये सब चीजें आप करते हैं तो आपका एक बेहतर कस्टमर बैंक बनता है जो आपके लिए लॉयल कस्टमर के रूप में काम करता है। Get referrals from satisfied customer. अगर आपके सेटिस्फाइड कस्टमर है ना, आपके ग्राहक आपसे संतुष्ट हैं और आप उनसे बात करते हैं तो बड़े खुश होते हैं, और जब आप उनसे रेफरेंसेस मांगते हैं तो वो रेफरेंसेस के थ्रू आपको बेहतर सेल आती है, क्योंकि उस ग्राहक की क्रेडिबिलिटी उस प्रोडक्ट में जुड़ी होती है जिसको आप रेफरेंस दे रहा है। इसीलिए आपको रेफरेंसेस पर काम करना है। उसके बाद use the power of damage admission to grow sale. अबे डैमेज एडमिशन का मतलब क्या है? अब अगर आपके प्रोडक्ट में हजारों बेहतर अच्छी बातें हैं तो कई बार कस्टमर को ऐसा लगता है कि यार ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि कोई इसमें कमी ना हो। आज बहुत सारी कंपनीज अपने प्रोडक्ट की सौ अच्छी बातों के साथ साथ दो कमियां भी बता देती हैं कि हमारे प्रोडक्ट में ये कमी है, जिसकी वजह से कस्टमर का ट्रस्ट वहां बिल्ड हो जाता है कि भाई इनको पता है कि इस प्रोडक्ट में ये ये कमी भी आ सकती है, पॉसिबिलिटीज क्या क्या हो सकती है, जिसकी वजह से सेल बढ़ने की संभावनाएं कई गुना ज्यादा होती है। अब यहाँ पर ना कुछ लोग कहेंगे कि सर अगर हम हमारा डैमेज डैमेज एडमिशन करेंगे तो शायद सेल नहीं बढ़ेगी। बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं जहां पर आप डैमेज सबमिट करते हैं तो वहां पर आपकी सेल्स बढ़ने की संभावनाएं बहुत अधिक होती है। और इसके अलावा हाउ टू ग्रो सेल्स से संबंधित ना बीस से ज्यादा वीडियो मेरे इस चैनल पर दी हुई है, मेरा आपसे रिक्वेस्ट है वो वीडियो जरूर देखें। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो क्या है, value delivery. Friends, value creation एक बात है, लेकिन वैल्यू क्रिएशन के बाद वैल्यू डिलीवरी बहुत इंपॉर्टेंट है। Number one, go beyond your commitments. आप अपने ग्राहक को जो भी कमिटमेंट कर रहे हैं ना, मान लीजिए आपने दस बातों की कमिटमेंट की है, आपका प्रोडक्ट बहुत बेहतर है और आपने नौ बातों को फुलफिल कर दिया, उसके बाद भी आपका क्लाइंट एक बात की वजह से अनसेटिस्फाइड रह जाएगा। तो इसीलिए लेस कमिटमेंट, और हाई डिलीवरी अगर आप करते हैं तो आप बेहतर रिजल्ट अचीव करते हैं। गो बियॉन्ड योर कमिटमेंट्स, अपनी कमिटमेंट से ज्यादा बेहतर करने का प्रयास करें। Make your customer happy and satisfied. और वो कब होगा? मान लीजिए आपने 10 कमिटमेंट की थी और आपने 11 चीज उनको सप्लाई की है या 11 बातें पूरी की, एक एडिशनल उनको बेनिफिट दिया है, जिसकी वजह से आपका कस्टमर हैप्पी एंड सेटिस्फाइड होगा। और हैप्पी एंड सेटिस्फाइड कस्टमर ही आसानी से आपको और रेफरेंसेस और आपकी माउथ पब्लिसिटी करता है। उसके बाद टाइम कमिटमेंट। बहुत सारे लोग ना दुनिया का बहुत बेहतर प्रोडक्ट बनाते हैं, लेकिन जो उनकी डिलीवरी है ना वो टाइम कमिटमेंट के अकॉर्डिंग नहीं है। ध्यान रखिए, अगर आपने अपने क्लाइंट को 10 दिन का टाइम दिया है और उसके बाद आप उसको 7 डेज में सप्लाई दे देते हैं तो वो बहुत हैप्पी फील करता है। दुनिया का बेहतर से बेहतर प्रोडक्ट भी कमिटेड टाइम के बाद अगर आप डिलीवर करते हैं तो क्लाइंट के मन में कहीं ना कहीं अनसेटिस्फैक्ट्री रह जाती है। तो ये आपको देखना है। क्वालिटी कमिटमेंट क्या होता है? बहुत सारी कंपनीज बहुत अधिक क्वालिटी को कमिट करती हैं, लेकिन जब डिलीवरी करती है ना तो एक्चुअल में उनका प्रोडक्ट उतनी क्वालिटी का नहीं होता जितना उन्होंने कमिट किया था। तो यहां पर ध्यान रखिए, आपकी क्वालिटी वो हमेशा कमिटमेंट से कई गुना बेहतर होनी चाहिए, तभी आपका कस्टमर हैप्पी कस्टमर होगा। और वैल्यू फॉर मनी, एक ग्राहक ने जो पैसा खर्च किया ना उसे लगना चाहिए कि जितना पैसा मैंने दिया है उससे ज्यादा की वैल्यू ली है। जैसे एप्पल फोन अगर कोई खरीदता है, अगर वो 1.5 लाख रुपए भी खर्च करता है ना तो उसको एक सेटिस्फैक्शन फील होता है कि यार 1.5 लाख रुपए की चीज ली है मैंने। कंपैरेटिवली दूसरे मोबाइल फोन्स में जो 1.5 लाख की उसमें चीज है वो 70,000 में भी मिलेगा ना, तब भी उसको वैल्यू फॉर मनी फील नहीं होती है। तो यहाँ बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और आफ्टर सेल सर्विस, अगर आप प्रोडक्ट में आफ्टर सेल सर्विस दे सकते हैं और बेहतर तरीके से दे सकते हैं तो आपके प्रोडक्ट की लाइफ के साथ साथ आपके कस्टमर की लाइफ भी जो है ना वो इसमें इन्वॉल्व हो जाती है। कहीं ना कहीं वो कस्टमर आपको रेफरेंसेस देना शुरू कर देता है और माउथ पब्लिसिटी करता है। तो वैल्यू डिलीवरी करने से आप हमेशा लॉन्ग टर्म तक अपने business को ग्रो कर पाते हैं। Next and last, that is finance. दोस्तों, कितना भी बेहतर प्रोडक्ट हो, कितनी भी बेहतर सर्विसेज हो, कितनी भी अच्छी कमिटमेंट हो, अगर आप फाइनेंस में कमजोर पड़ जाएंगे ना तो प्रॉफिटेबल होने के बाद भी आपका business डूब जाएगा। और दुनिया के बहुत सारे business केवल इस वजह से डूब जाते हैं क्योंकि वो फाइनेंस को मैनेज नहीं कर पाते। यहाँ करना क्या है, आपको दो बातें पता होनी चाहिए, money inflow and money outflow. पैसा आ कितना रहा है, पैसा जा कितना रहा है, इसका ठीक से मैनेजमेंट आपको करना है। मतलब आपने जो सेल किया, पैसा आने का एक ही रास्ता है सेल, और जाने के बहुत सारे रास्ते हैं, परचेज है, रेंट है, इलेक्ट्रिसिटी है, स्टाफ सैलरी है, मार्केटिंग है, आने का एक ही रास्ता है सेल। तो मनी का जो इनफ्लो है ना उसका रूटीन क्या है, मतलब आपकी सेल का पैसा आपको कब मिलता है, हर हफ्ते मिलता है, हर 15 दिन बाद, हर एक महीने, हर 3 महीने। तो सेल का इनफ्लो क्या है, उसी रेशो में सेल का आउटफ्लो होना चाहिए। और आपके पास हमेशा 3 मंथ से ज्यादा का Liquidity as a part of operating cost होना चाहिए, ताकि इन केस कभी सेल कम या ज्यादा हुई तो आप आसानी से अपने खर्चे को मीटअप कर सकें। आपने देखा लॉकडाउन में बहुत सारे स्मॉल स्केल business क्यों बंद हो गए? क्योंकि उनको ये तो पता था कि जब खुलेगा तब सेल आ जाएगी, लेकिन सेल से पहले के खर्चे को मीटअप करने के लिए उनके पास पैसे नहीं थे, जिसकी वजह से उनको लॉस हुआ और business प्रॉफिटेबल होने के बाद भी बंद हो गया। बहुत सारे business में ऐसा होता है कि जहां पर सेल्स में पैसा आने का समय ज्यादा होता है और खर्चे का मंथली होता है, वो मैनेज नहीं कर पाते और फेल हो जाते हैं। Next, competitive selling price versus cost of production, दो बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं। कॉम्पिटिटिव सेलिंग प्राइस, आपका जो सेलिंग प्राइस है ना, आपका जो एसपी है वो कॉम्पिटिटिव होना चाहिए। मान लेते हैं किसी प्रोडक्ट का पूरी मार्केट में सौ रुपए प्राइस है, तो आपका प्राइस भी सौ, एक सौ एक, निन्यानवे इतना होना चाहिए, मतलब प्लस माइनस एक दो परसेंट ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है। लेकिन प्रोडक्शन कॉस्ट आपको कैसे मैनेज करनी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने सौ रुपए के प्रोडक्ट पर अस्सी रुपए की प्रोडक्शन कॉस्ट लगाई है तो आपका ग्रॉस प्रॉफिट है बीस रुपए, नेट प्रॉफिट नहीं है ये। यह बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि लोग ऑपरेटिंग कॉस्ट को या ग्रॉस प्रॉफिट को समझ नहीं पाते, नेट प्रॉफिट को समझ नहीं पाते। अब मान लीजिए बीस रुपए आपका ग्रॉस प्रॉफिट है, इसको बोलते हैं ग्रॉस प्रॉफिट जीपी, और इस प्रोडक्ट को बेचने पर बाकी सारे खर्चे, रेंट, स्टाफ सैलरी, इलेक्ट्रिसिटी, सब कुछ मिला के वो आपको एवरेज आ जाता है बारह रुपए। तो आपका नेट प्रॉफिट जो है ना वो आठ रुपए है, ना कि बीस रुपए। कोशिश ये करनी है कि कैसे भी हम कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को नीचे ला सकें, चाहे सेलिंग प्राइस को बढ़ाएं या ना बढ़ाएं, ऑपरेशनल कॉस्ट जो है उसको हमेशा कम करने का प्रयास करें, तभी आप ग्रॉस प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट की गेम को समझ पाएंगे। बहुत सारे business में ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो है तीस परसेंट, चालीस परसेंट, लेकिन नेट प्रॉफिट निकालते हैं तो दो परसेंट, तीन परसेंट। क्यों? क्योंकि बाकी जो खर्चा है ना ऑपरेटिंग कॉस्ट का है। अगर आप फाइनेंस के money inflow, money outflow, gross profit और नेट प्रॉफिट और ऑपरेटिंग कॉस्ट को समझ गए तो आसानी से धंधे को बेहतर तरीके से चलाया जा सकता है और लॉन्ग टर्म में सर्वाइव करने के लिए एक अच्छी कैपिटल बनाई जा सकती है। बशर्ते ये iron law of business है ना, उसमें सबसे पावरफुल लॉ है ये, इसको समझना सबसे ज्यादा जरूरी है। अगर आप ये मैनेज कर पाएंगे तो सक्सेसफुल business रन कर पाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आप iron law of business के इन पांच लॉ को अच्छे से समझ लेते हैं ना, तो आप किसी भी business को बेहतर तरीके से रन कर सकते हैं, बशर्ते आपको ये पता हो कि ये इंडस्ट्री मेरे लिए बहुत बेहतर है और भविष्य में ग्रोथ की संभावनाएं हैं। तो इन पांच लॉ को जरूर स्टडी करें और डिसाइड करें कि आपको क्या business करना है। उसके बाद business को स्टार्ट करें और अपने business को एक्सपेंशन की ओर लेकर जाएं। इसके अलावा business से रिलेटेड आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो वो प्रश्न हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।